तो अगर आपके घर भी पड़ी है क्रिशन जी की मूर्टी तो कीजिए उसे देकोरेट तो यह हमारे पास एक लास है यह हम पिछी की तरफ से आगी लेकर जाएंगे और यहां से क्रॉस बनाकर पिछे से अटाच कर देंगे हम यह सुई धागे से अटाच करेंगे आप चाहे तो ग्लूगन से भी अटाच कर सकते हैं यह हम इसे ऐसे स्टुच कर देंगे हमने इसे स्टुच कर दिया है अब हम यहां से कट कर देंगे ये देखिए हमारा उपर वाला पार्ट रेडी हो गया है एक मोटी वाली और एक पत्ली वाली लैस है हम इन दोनों को अटाच कर देंगे ऐसे दिस वे तो देखिए हमने इन दोनों लैसिस को अटाच कर लिया है अब हम इसको उल्टा करके यहां से स्चिच कर लेंगे यह रिखिए हमने यहां से अटाच कर दिया है अब हम एक बड़ा टांका लेकर यहां से स्चिच कर लेंगे अब हम इसे लास तक स्चिच कर लेंगे अब हम यहां से इस धागी को खीच लेंगे अब हम क्रिशन जी की मोटी लेंगे और ऐसे दार के इस धागी को अच्छी तरसे खीच लेंगे यह दिखिया हमने इसे अच्छी तरसे खीच के यहां से फिट कर लिया है इस खुशन जी की ड्रेस वेड़ी हो गई है तो अब हम बॉल चेन लेंगे इसे ऐसे कर लेंगे अब हम ऐसे ही दूसरी तरफ पी लगा देंगे मदद से यहां पर गोल चेन अटाच कर देंगे अब हम इस पर यही बॉल चेन लगा देंगे देखे फ्रेंट्स हमने बॉल चेन अटाच कर दी है तो यह हमने लैसे रेड़ी किया है हम इसको योगन की मदद से यहां पर काना जी के पीछे यहां पर अटाच कर देंगे यह देखे हमने इसे अटाच कर दिया है अब हम काना जी के बानसुरी तयार करेंगे तो ये हमारे पास एक चिक है हम इसके उपर ये रिबन को ऐसे और हम लगा देंगे इसको हमने चिक पर ये रिबन अटाच कर दिया है अब हम कुछ मोती लेंगे और उसके एक लड़ी तयार करेंगे तो friends देखे हमने ये एक लड़ी तयार कर दी है बांसुरी लेंगे और इसको यहाँ पर अटाच कर देंगे इसे ये दिखे friends हमने ये लड़ी तयार कर दी है और इसके उपर भी अटाच कर दी है अब हम इसके उपर एक स्चोन लगा देंगे तो friends देखिए हमने श्चोन लगा दिया है अब हम बॉल चेन लेंगे और बॉल चेन को इस बांचुरी के उपर अटाच कर देंगे अब हम ये बांचुरी काना जी को वकड़ा देंगे ये देखिए friends काना जी ने बांचुरी पकड़ ली है और वो रेडी भी हो गए है मोर भंक लेंगे और काना जी के यहाँ पर लगा देंगे देखिये फ्रेंट्स काना जी रेडी हो गए है झाल